दोस्तों, आज के टाइम में तो हर कोई व्हाट्सअप चलाता है। अगर आप व्हाट्सअप यूज़ करते हैं, व्हाट्सअप पे नया नंबर सेव करना चाहते हो, क्या आप भी जानना चाहते हैं कि व्हाट्सअप पे नया नंबर हम कैसे सेव करें? फ़ोटो वीडियो सेंड करने के लिए, किसी से चैट करने के लिए, मैसेज वगैरह करने के लिए व्हाट्सअप पे पहले नंबर सेव करना पड़ता है, उसके बाद ही हम उसको मैसेज वगैरह कर पाते हैं, ठीक है? तो चलिए हम बताते हैं नए नंबर को कैसे हम मैसेज कर सकते हैं सेव करके। वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए हुए। एंड अगर आपका कुछ भी करने में दिक्कत होता है तो हमसे कमेंट में पूछ लीजिएगा, ठीक है? तो व्हाट्सअप को हम सिंपल से यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। दोस्तों व्हाट्सअप को ओपन कर लेने के बाद आपको यहाँ पे देखने के मिलेगा, जो आपने ऑलरेडी पहले से चैट किए होंगे वो आपको देखने के मिलते हैं। नया नंबर सेव करने के लिए ईजिली आपको ये मैसेज का जो ऑप्शन दिखता है राइट साइड के डाउन में देख सकते हो, यहाँ पे नीचे में देख सकते हो, ईजिली इस पर क्लिक करना है। और जैसे आप यहाँ पे आ जाओगे, यहाँ पे नए नंबर और आपके फ्रेंड का नंबर सारे दिखेंगे जो आपने ऑलरेडी पहले से सेव करके रखे होंगे, वो आपको दिखते हैं। डायलर वगैरह में जो आपने कॉल वगैरह किए होंगे वो आपको नंबर दिखेंगे। अब यहाँ पे नया नंबर सेव करने के लिए न्यू कॉन्टैक्ट पे क्लिक करना है। देखो न्यू कॉन्टैक्ट का ऑप्शन दिखता है, इस पे क्लिक करते हैं। दोस्तों देखिए यहाँ पे ध्यान से, जैसे आप यहाँ पे आ जाते हो न्यू कॉन्टैक्ट पे, आपको यहीं पे नंबर सेव करना होता है व्हाट्सएप का, ठीक है? तो आप पहले पहले जो भी जिसका नंबर है उसका नाम लिख लीजिए, first name and last name. और दोस्तों नाम लिख लेने के बाद आपको थर्ड नंबर में आपको जो नंबर का ऑप्शन दिख रहा है वहाँ पे आपको नंबर लिख लेना है। बस यही तीन काम करना है, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और नंबर। और गाइज ईजिली इस सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करके सेव कर सकते हो। अगर आपको ये भी कुछ करने में दिक्कत होता है यहाँ पे, या फिर कुछ भी करने में दिक्कत होता है तो हमसे कमेंट में पूछिए, हम आपको रिप्लाई देंगे, ठीक है। नंबर सेव कर लेने के बाद आपको ये नंबर आपको देखने के लिए मिलेंगे, यहीं पे ढूंढ लीजिएगा जिस नाम से आपने सेव किए होंगे। अगर आपको नहीं मिलता है तो एक और तरीका है, बहुत सिंपल तरीका क्या है, आपको ऊपर में एक सर्च आइकन दिखेंगे, ये जो दिख रहा है सर्च आइकन, इस पर क्लिक करके आप सर्च कर लीजिए। फॉर एग्जांपल मैंने मान के चलिए मैंने सूरज नाम से नंबर सेव किया, तो इस तरीके से आप यहाँ पे आ जाने के बाद उस पर क्लिक करके आप मैसेज वगैरह फोटो वगैरह सेंड कर पाओगे। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you so much दोस्तों।